नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे चमत्कारी नुस्खे के बारे में बताऊंगा जो वात, पित्त और कफ से जुड़े हर तरह के दोष का इलाज कर देगा। और दोस्तों, हमारे शरीर में जो भी बीमारी होती है उसका मुख्य कारण वात, पित्त और कफ होता है। जिस इंसान को वात रोगों के कारण चलने में, सीढ़ियां चढ़ने में परेशानी होती है तो उसके लिए ये एक कारगर नुस्खा है। और दोस्तों, आपने इस नुस्खे का सेवन भी सिर्फ हफ्ते में एक वीक में तीन बार करना है। दोस्तों, ये नुस्खा यदि आपको दस साल पुरानी या पंद्रह साल पुरानी डायबिटीज है तो उसको भी कंट्रोल कर देगा और इस बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से भी आपको बचा देगा। दोस्तों, high bp को तुरंत कंट्रोल करने का काम करेगा, कोलेस्ट्रॉल की समस्या का इलाज कर देगा, बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करेगा, अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाएगा। और दोस्तों, जब आपके शरीर में कोई कोलेस्ट्रॉल की कोई समस्या नहीं होगी तब नसों की ब्लॉकेज तो आपको होगी ही नहीं, heart blockage और heart attack जैसी बीमारियां आपको नहीं आएंगी, dil ki bimariyon ka ilaaj हो जाएगा। दोस्तों, uric acid की समस्या को भी दूर कर देगा, गठिया रोग का कारगर इलाज है। ज्वाइंट पेन की यदि घुटनों के दर्द की आपको कोई समस्या है तो उसका भी ये एक कारगर इलाज है। दोस्तों, चाहे आपके पेट पर कितनी भी चर्बी हो, जिद्दी से जिद्दी मोटापा हो, उसको भी ये पिघला देगा, क्योंकि ये नुस्खा एक एक्सपर्ट नुस्खा है मोटापे के लिए तो खासकर, जो आपके पेट की चर्बी को, जांघों की चर्बी को, कमर की चर्बी को मक्खन की तरह पिघलाने का काम करता है। इतना चमत्कारी और इतना कारगर नुस्खा है। और दोस्तों, ऐसा इसलिए है क्योंकि इसके अंदर हमने दो मुख्य सामग्री का प्रयोग किया है। दोस्तों, जो पहली सामग्री है वह है दोस्तों अजवाइन। और दोस्तों, अजवाइन आपके किचन में आपको मिल जाएगी। अजवाइन आपके शरीर के पाचन से जुड़ी बीमारियों का एक कारगर इलाज है, आपको पेट के रोगों से बचाती है, आपके पाचन को मजबूत करती है। और दोस्तों, वैसे भी जब आपका पाचन मजबूत होगा तब आपके शरीर की हर बीमारी का इलाज हो जाएगा, यानी आपको किसी भी बीमारी की कोई टेंशन नहीं होगी जब आपका पाचन मजबूत होगा, क्योंकि जो खाएंगे वो आपके शरीर में लगेगा और किसी विटामिन या मिनरल की कमी नहीं होगी, क्योंकि इसी के कारण हमें बीमारियां लगती हैं। और ये आपके वात, पित्त और कफ को भी शांत करने का काम करेगी। और जो दूसरी इसमें सामग्री है वह है दोस्तों कलौंजी। और दोस्तों, वैसे भी कलौंजी के बारे में तो एक बात बहुत अधिक फेमस है कि कलौंजी मौत को छोड़कर शरीर की हर बीमारी का इलाज कर सकती है। तो दोस्तों, आप जान गए होंगे कलौंजी की इस बात से कि कलौंजी आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज कर सकती है, चाहे वो बीमारी शरीर के किसी भी हिस्से में हो। और जब ये दोनों सामग्रियां एक नुस्खे में मिल जाएंगी तब आप समझ सकते हैं इस नुस्खे की अहमियत को। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने ये नुस्खा बनाना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक चम्मच अजवाइन लेनी है और एक चम्मच लेनी है कलौंजी। आपने इनको मिक्स करके एक गिलास पानी में डाल देना है। दोस्तों ये हो गया आपका नुस्खा। अब आपने सुबह खाली पेट आप इस पानी को ऐसे ही पी जाइए और इस बीजों को भी, ajwain or kalonji के बीजों को भी चबा चबा कर खा लीजिए, या आप इसको पानी में, इस पानी को उबाल कर इसका सेवन कर सकते हैं, इस पानी की चाय बनाकर इसका सेवन कर सकती हैं। और यदि आप चाय बनाएंगे तब भी आपने छान कर उस पानी को भी पीना है और इन कलौंजी और अजवाइन के दानों को भी सेवन करना है। आप बिना छाने भी इसका सेवन कर सकते हैं। यदि आपको डायबिटीज की बीमारी नहीं है तब आप इसमें अपने स्वाद के लिए शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं। शहद क्या करेगा, इनके गुणों को उल्टा बढ़ाने का काम करेगा। लेकिन यदि आपको डायबिटीज है तब आपने विदाउट शहद ही इसका प्रयोग करना है। और दोस्तों यदि आप इस नुस्खे का प्रयोग करेंगे तो जो इंसान चल नहीं सकता था ना, दौड़ नहीं सकता था, वो भी दोस्तों उठ खड़ा होगा और वो भी दौड़ लगाएगा। आपके शरीर की बीमारियों का इलाज हो जाएगा, आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी और आपका शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपनाएं और अपने शरीर की बीमारियों का इलाज कर दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।